Brought to you by itel.
शिनोवा इसमें टू मंथ्स की है और ये मैंने सिंदूर भी लगाया हुआ है इस फोटोग्राफ में। और ऊटी से ही हमारी फ्रेंड भी चली थी साथ में, तो ऊटी से ही उन्होंने मंगलसूत्र खरीदा था और ऊटी में मंगलसूत्र पहनाया था मुझे। ये मिथुन दा की होटल का है।
अच्छा। ये वहाँ का है, ऊटी का। वहाँ आप लोग किस लिए गए थे?
और हम लोग थर्टी फर्स्ट मनाने गए थे और तभी मिथुन दा से भी उन्होंने एज वाइफ इंट्रोड्यूस कराया था मुझे, और मिथुन दा ने भी मुझे भाभी बोला था और ओमपुरी जी भी थे वहाँ पे।
और ये वाला फोटोग्राफ वहीं का है, ऊटी का ही?
हाँ जी, ये शिनोवा सो रही है और हम ऐसे ही बैठे हुए हैं।
और ये किस समय का फोटो है?
ये तभी का ही है जब हम लोग पैम्पर वैम्पर चेंज कर रहे थे शिनोवा का। तो ये शिनोवा का फोटो है, वेस्टिन का, वेस्टिन होटल का।
ये फोटोग्राफ से ये कहाँ का है?
ये उधर का ये है ऊटी का, ये भी है।
ऊटी का ही। अच्छा, ये फोटो कहाँ का है?
ये तो और भी फ्रेंड के और कहीं का है।
उत्तर प्रदेश में सांसद रहे ravi kishan और पॉलिटिशियन के साथ साथ एक्टर के सामने अब एक महिला आई हैं और उन्होंने दावा किया है कि उनके साथ उनके रिलेशन रहे हैं और रिलेशन रहने के बाद वो उनकी वाइफ है और उनकी एक बेटी भी है। अपर्णा ठाकुर जो महिला है, उन्होंने ये दावा किया है और आखिर इस दावे में कितनी सच्चाई है, क्योंकि उनके साथ उनकी बेटी भी है, वो भी मौजूद हैं। हम उनसे बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि उनके दावे को लेकर वो किस तरीके से ये सब बातें कह रही हैं कि ravi kishan एज ए वाइफ है उनकी, वो उनकी बेटी है, क्या क्या हम खुद बात करेंगे। अ, अपर्णा जी, पहले तो हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि आप अपर्णा हैं, क्या पूरा नाम आपका है, आप कहाँ से हैं और अचानक से आप लखनऊ कैसे पहुंची और कहाँ की रहने वाली हैं, क्या बैकग्राउंड है आपका?
मेरा नाम अपर्णा है, अपर्णा ठाकुर, और बेसिकली मैं बॉर्न इंदौर में हुई थी और बॉटअप मुंबई में, यानी मैं जब से फोर्थ स्टैंडर्ड की थी तब से मुंबई में ही हूँ और लखनऊ में मैं पाँच छः महीने से हूँ, क्योंकि मैं सोच रही थी इसके लिए कुछ बिजनेस स्टार्ट करने का, चिकनकारी का, तो उसके लिए मैं आती जाती आती जाती रहती हूँ यहाँ पे।
ओके, तो आप रहने वाली जो है वो एक तरीके से इंदौर की हैं और मुंबई में आप रही हैं, लेकिन ये सारी चीज़ें जो आपका दावा है वो दावा क्या है, आप क्या कह रही हैं ravi kishan के बारे में, जो इस समय कैंडिडेट भी हैं, bjp के सांसद भी रहे हैं, एक्टर भी हैं, एक बड़ा दावा आप कर रही हैं, क्या दावा है आपका?
मेरा दावा सिर्फ यही है कि हमारी बिटिया शिनोवा वो ravi kishan की डॉटर है, बस यही दावा है मेरा। दावा नहीं है, वो हकीकत है एक्चुअली।
हकीकत है।
हाँ जी।
तो ये इतनी बड़ी बात आप कैसे कह सकती हैं, आपके पास क्या एविडेंस है इसका? कोई ऐसा एविडेंस है कि ये उनकी बेटी है? चूंकि आप अचानक से कोई आएगा और फिर अचानक कहने लगेगा कि ये उनकी बेटी है, तो कैसे विश्वास होगा?
देखो, एविडेंस तो अगर कोर्ट में जो पेश करना है या फिर वैसे भी है, एविडेंस मेरे पास में बहुत सारे हैं, जो फोटोग्राफ्स है, वॉइस नोट्स है, वीडियोस हैं, तो उस तरह के एविडेंस बहुत सारे हैं और चैट्स भी है हमारी काफ़ी सारी।
ओके, चलिए मैं ravi kishan के बारे में पूछता हूँ कि आपकी आखिरी मुलाकात कब हुई, कितने कितने साल पहले आपकी मुलाकात हुई थी और कैसे आप दोनों करीब आए, आखिर क्या कहानी थी?
हाँ जी। स्टार्टिंग में हम लोग करीब आए क्योंकि मैं जर्नलिस्ट थी, तो हम लोग एक ऐसे ऐसे प्रेस मीट में मिले थे, उसमें वो भी आए थे, तो वो तब मिले थे। तो उसके बाद में फिर उन्होंने ये सेकंड मीटिंग में हमको, यानी मुझे प्रपोज किया और रिलेशनशिप में आए। ये बात है 1995 की।
ओके, उसके बाद उन्होंने ही प्रपोज किया आपको?
हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी, यस।
ओके, तब आप मुंबई में ही थे?
तब मुंबई में थी, भाईदास हॉल में, जुहू में एक कोई फंक्शन चल रहा था, तो मेरे साथ में ही बैठे हुए थे, तो मेरी दूसरी फ्रेंड्स भी थी साथ में, तो कुछ नहीं, बस तभी मेरा हाथ पकड़ा, बोले चलो चलो जाने दो, फंक्शन अटेंड नहीं करते, निकल जाते हैं यहाँ से। बस निकले बाहर, उसके उस दिन मुझे प्रपोज किया था उन्होंने।
वो उस समय क्या कर रहे थे, क्या मतलब उस पीरियड में स्ट्रगल कर रहे थे?
स्ट्रगल स्ट्रगल कर रहे थे। हाँ जी।
और आप उस समय जर्नलिस्ट थी, आप उसके बाद फिर किस तरीके से कहानी आगे बढ़ी आपकी?
उसके बाद से तो हम साथ में हो गए और बस इतने साल से हम लोग काफ़ी साथ में ही हैं। बस वो चेंज तभी हुआ, दूरी हमारी तभी हुई जब ही पिक्चर में आई नगमा।
हम्म,
उसके पहले या तो वो सुपरस्टार, ये तो सुपरस्टार भी जब बने, बने भोजपुरी मूवी के, तब वो पॉलिटिक्स में नहीं थे, तब उन्होंने थोड़ी थोड़े डिस्टेंस, क्योंकि पहले हम लोग रोज मिलते थे, रोज की जगह फिर कम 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 होना लग, होने लग गया हमारा मिलना।
हम्म, हम्म।
फिर मुझे प्रीति ने जब बिग बॉस में गए थे ना, तो मैं एक्चुअली मुझे मेरे इतने साल साल बराबर याद क्यों रहते हैं, क्योंकि जब बिग बॉस में गए थे उसके पहले हम मिलते थे, और जैसे ही बिग बॉस में गए प्रीति ने मुझसे मिलना स्टार्ट कर दिया, उनकी वाइफ।
प्रीति कौन? अच्छा,
तो रोज आती रोज आती कि एग्जैक्टली, उसी पे आ रही हूँ मैं, क्योंकि प्रीति उन, उसके पहले भी उनका काफ़ी अफेयर्स रह चुके हैं, जो आ, मुझे कभी पता चला है, काफ़ी झगड़े हुए हैं हमारे, मैं उनकी बिल्डिंग में भी गई हूँ, क्योंकि एक होता है ना गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड, फिर आप बहुत आप एग्रेसिव मोड में आते हो, तो हमारे काफ़ी झगड़े हुए हैं।
वो क्यों मिलती थी आपसे?
उनके जो ओशीवारा में शांति बने बिल्डिंग, उसमें भी मैं गई थी, उनका और कोई टीना नाम की लड़की के साथ झगड़ा था, चल रहा था अफेयर, तब मैं गई थी, तो हमारे झगड़े हुए थे। फिर प्राची, नहीं नहीं, I don't want to name her, she is already married, और कोई भी थी, तो उनके साथ में भी अफेयर था, तो फिर तब हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
ओके, उस दौरान आपके साथ भी अफेयर था, तो आपने कभी
तो मैंने मैंने उनसे झगड़े वगड़े करके फिर बेनिफिट ऑफ डाउट लेके उनको छोड़ दिया। पर जब मुझे ये बिग बॉस में गए तो उसके बाद में प्रीति ने मुझसे मिलना स्टार्ट कर दिया। तो रोज़ मिलते थे हम लोग, कभी ये खरीदने जा रहे हैं, कभी वो खरीदने जा रहे हैं, कभी रोज़ बोले हाँ अभी रवि आएगा। और मिलते मिलते क्या किया उन्होंने कि मुझे नगमा के बारे में सब बताना स्टार्ट किया कि ये उनका बहुत अफेयर है, वो घर पे भी आती है तो किड्स को बो, बोलते कि नहीं इनको मम्मी बोलो, इनको मम्मी बोलो, यहाँ तक बात है, he is very serious about her. Bandra में रहती है तो ये सारा सारा दिन रात बांद्रा में पड़े रहते हैं उसके घर में, ऐसा सब। तो मुझे बहुत हर्ट हुआ क्योंकि मम्मी को बहुत अच्छी तरह से, मम्मी उनको बहुत लाइक करती थी, मेरी मम्मी, और बहुत मिले जुले। तो मम्मी लीलावती हॉस्पिटल में थी, उन्होंने, मैंने उनको बहुत बोला था कि मम्मी मिलना चाह रही है, उनका अंतिम समय है, तो वो नहीं मिले और वो बांद्रा में ही रहते थे नगमा के साथ में, तो मुझे बहुत हर्ट हुआ। तो मैंने जैसे ही बिग बॉस से आए वो, तो मैंने बोला कि मैंने उनको छोड़ा है, मैंने उनको बोला it is over between us.
Okay.
But उस,
क्यों, क्यों, क्या वजह थी कि नगमा बीच में आ गई थी इस वजह से?
हाँ जी, नगमा की वजह से मैंने उनको छोड़ा। बट उसके बाद से ऐसा नहीं छोड़ा, मतलब वैसे अलग हो गए हम लोग, पर वैसे बातचीत होती रहती थी, मिलते जुलते रहते थे, क्योंकि मुझे शिनोवा के लिए उनसे कोई you know जुड़े रहना, जुड़े ही रहना था उनसे, क्योंकि आगे जाके तो नेचुरली उसको, उसको मैंने बताया ही नहीं था शिनोवा को काफ़ी टाइम से।
ओके। शिनोवा का जो आपकी बेटी है उनका कब बर्थ हुआ है?
1998 अक्टूबर।
90, और आप लोग 95 में आए साथ में, यानी कि तकरीबन तीन साल बाद।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी,
तो उस दौरान क्या आपने उन्हें बताया कि ये बेटी हमारी हुई है और इस तरीके से क्या करना है भविष्य फ्यूचर, कुछ इस तरह की बात हुई कुछ?
हाँ हाँ हाँ। जब उनको बात है ना कि जब मैंने उनको बोला तभी ना मोबाइल फ़ोन नहीं होते थे, जो एस, वो होता है ना एसटीडी बूथ, वहाँ जाके फ़ोन करते थे वो मुझे।
तो उन्होंने क्या जवाब दिया? हम्म,
तो बोला मैंने उनको, जैसे ही पता चला, that time he was very innocent, genuinely he was very innocent. तो मैं बोला तो वो रास्ते पे डांस कर रहे थे कि इतने खुश हो गए, इतने खुश हो गए। और उसके बाद में जब ये हुई तो मैं दस दिन तक मलाड के सरोगी हॉस्पिटल में थी, तो दस दिन तक सुबह रात सुबह रात प्रॉपरली दस दिन आए वो मेरे पास में।
अच्छा, वहां पर आया।
हाँ जी, हाँ जी।
अच्छा, एक सवाल और भी है इस अपार्ट फ्रॉम दिस की, आ, क्या आपकी शादी हुई है, क्या आपके हस्बैंड हैं? दूसरे भी चूंकि एलिगेशन ये लगा है कि आपके पति हैं एक।
देखो क्या है कि मेरी शादी आ, हुई थी, उसके बाद में मैं सेपरेट हो गई थी फॉर पर्सनल रीज़न, तो वो मैं बताना नहीं चाहूँगी।
अच्छा, ओके,
हाँ, वक्त आएगा तो मुझे बताना पड़ेगा, तो वो आगे की बात है, बट उनसे कोई लेना देना नहीं है इसका। तो मैं सेपरेट होके मम्मी के यहाँ चली गई थी रहने के लिए।
अच्छा, ये कब की बात है जब आप गए?
ये है, ये 95 की बात है।
अच्छा, यानी कि जब आप अलग हुई।
हाँ, 95 की बात है, 94 95 का इंस। हाँ, तो अलग हुई, मम्मी के यहाँ चली गई और मम्मी को कहा मैंने कि मुझे डिवोर्स लेना है।
ओके
फिर वो काफ़ी टाइम तक मैं मम्मी के घर पे ही रही थी और फिर तब मुझे रवि मिले थे और तब उन्होंने मिले तो उन्होंने प्रपोज किया, फिर उन्होंने बोला मुझे शादी करनी है तुमसे। फिर उन्होंने अपने मम्मी उन्होंने मुझे अपने मम्मी डैडी भाई बहन सबसे मिलवाया। उनकी बहन की लड़की नेहा थी, हॉस्टल में रहती थी बांद्रा में, तो हम साथ में ही जाते थे और उनसे भी मिलवाया। तो सब मुझे ऐसे ही बोलते थे, मामी भाभी बहू करके ही मिलवाते थे उनके मम्मी डैडी। तो मुझे लगा चलो ठीक है शादी हो जाएगी अभी हम दोनों की।
जी,
बट फिर क्या हुआ कि मुझे जब मैं प्रेग्नेंट हुई शिनोआ से तो मुझे पता चला that he is already married, उनकी ऑलरेडी शादी हो चुकी है, उनको एक डॉटर भी है रीवा। तो फिर मैंने उनसे पूछा तो बोले कि नहीं, क्योंकि मैं बांद्रा उनको जाती थी छोड़ने के लिए घर पे, वहाँ वो अकेले ही रहते थे, तो हम लोग बांद्रा में कितना मिलते हैं, फिर रात को भी छोड़ने जाती थी अकेले, तो ऑफकोर्स मुझे यही लगेगा ना कि अकेले हैं वो, शादीशुदा है कैसे पता चलेगा।
हाँ।
बाद में पता चला मुझे, तो फिर उन्होंने बोला नहीं मेरा तो बचपन में गौना हो गया था और ऐसा एक करके मुझे एक स्टोरी दी जिसमें
अच्छा, मतलब उनकी वाइफ थी ये आपको प-, पता चला फिर बाद में, उस समय पता नहीं चला था?
नहीं, जब मैं प्रेग्नेंट हो गई फिर मुझे पता चला कि इनकी ऑलरेडी मैरिड है और वाइफ भी है और डॉटर भी है।
यानी प्रेग्नेंट से पहले आपको नहीं पता था कि उनकी वाइफ है, या कभी उन्होंने बताया नहीं इस बात का?
नहीं नहीं नहीं, उन्होंने तो बताया ही नहीं, वो मुझे पता चला कि उनकी वाइफ है। फिर उन्होंने वाइफ से भी मिलाया, वो भाईंदर में कोई बंगलों में रहती थी, तो एज अ फ्रेंड तो फिर वाइफ से तो मैं बहुत बार मिली हूँ, कभी डिनर पे गई हूँ, कभी यहाँ पे वहाँ।
उ-, उनकी वाइफ को आपके रिलेशन के बारे में पता था जो आपका और ravi kishan का है?
हाँ जी, हाँ जी, उनको पता था। उन्होंने एक्चुअली एक बार तो स्टार्टिंग की ही बात करी हूँ मैं, एक बार तो रवि मेरे घर पे थे, उनकी मम्मी भी थी घर पे, तो वो खाना वगैरह खा के सो गए थे और दरवाज़ा खुला था, हम लोग हॉल में थे, तो एकदम से प्रीति आई रीवा उनकी बेटी के साथ में और बोले कि रवि है क्या घर में? तो मैंने बोला नहीं, झूठ, जबकि उनके बाहर शूज और उनके नीचे गाड़ी, तो पूरे घर में गई और उन्होंने ब्लैंकेट में देखा दो लोग सो रहे थे, तो ब्लैंकेट हटाया तो उनकी मम्मी भी थी साथ में, तो तालियां बजा के बोलती अच्छा वाह आप भी हैं साथ में। फिर काफी झगड़ा हुआ उन लोगों का, फिर नीचे जाके भी बिल्डिंग में काफी झगड़ा हुआ और निकल गए। तो प्रीति को स्टार्टिंग से पता था।
ऑब्जेक्शन नहीं था क्या अगर पता था?
देखो ऑब्जेक्शन तो होगा ही, यानी मेरे से, मेरे से पता नहीं क्या, मेरे से जब भी प्रीति मिली है हमेशा अच्छी तरह से ही बात की है मुझसे, बट रवि बोलते थे कि पीछे से वो ऑफकोर्स झगड़ा करती थी उनसे मुझे लेके।
नहीं, आपसे कभी झगड़ा नहीं किया इसलिए क्या वजह थी, आपसे क्यों नहीं किया? क्योंकि आप तो एक तरीके से उनकी लाइफ में आई थी बीच में, तो झगड़ा करने का तो बनता था, क्यों नहीं किया, वजह क्या?
हाँ, वो मेरे को कुछ वजह नहीं पता उसकी हुई। जब मद्रास भी गई थी मैं रवि से मिलने, तब प्रीति को पता था मेरे घर पे ही थी वो, और मैं पैकिंग वैकिंग कर रही हूँ मद्रास जाने के लिए क्योंकि मैं रवि से मिलने जा रही थी। तो मैंने, तो उसने कभी मेंशन नहीं किया हमारे साथ में, पर उसको पता था कि मैं मद्रास उनसे मिलने जा रही हूँ, बट उसने मुझे आ, कभी कुछ कहा नहीं और मुझसे कभी झगड़ा तो नहीं किया, प्रीति ने नहीं किया। हाँ, मेरे से पीछे रवि से काफी झगड़े किए, वो मुझे रवि ने कहा, but I don't know if it's true और नॉट।
अब आते हैं आप पे कि आप अभी आप क्या चाहते हो बेसिकली, आज के स्टेज में आप आए हो और ये बता रहे हो कि जो शनाया है वो उनकी बेटी है, आप चाहते क्या हो आखिर ravi kishan पे इतना बड़ा जो आरोप आपने लगाया है उसमें क्या चाहते हैं?
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। उसमें मैं ये चाहती हूँ कि शिनोवा को जो उनकी बेटियां हैं वो एक्सेप्ट करे कि मेरी बेटी है, नहीं तो वैसे भी हम कोर्ट में जा ही रहे हैं, तो एनीवेज डीएनए का डीएनए प्रूव कर ही देगा कि वो बेटी है।
देखिए अपर्णा जी, एक बड़ा सवाल ये है कि आप इतने साल बाद 95 के बाद आज आप आई हैं और अचानक से कह रही हैं, क्योंकि इस दौरान इलेक्शन भी है उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश का पूरे देश में इलेक्शन है, और ऐसे में ravi kishan जो, अ, उम्मीदवार भी हैं भाजपा के, तो ऐसा तो नहीं कि पॉलिटिसाइज पूरा ये मैटर है और आप अचानक से आई हैं, अ, लगभग 29 साल बाद?
नहीं, ऐसा नहीं है। एक तो मैंने पहले भी कहा था, पॉलिटिक्स से मेरा कोई लेना देना नहीं है। मैं किसी ना पॉलिटिशियन को जानती हूँ और इट्स टोटली पर्सनल मेरे लिए।
हम्म।
हाँ, आप ये जो सवाल कर रहे हैं कि इतने साल बाद क्यों, तो उसका मेरे पास में ये जवाब है कि मैं अभी रवि हम, यानी आपसे चार साल पहले पहले तो वो हमारे टच में थे, वो मिलते थे, हम लोग कभी वेस्टर्न में मिलते, कभी गाड़ी में मिलते, ऐसे हम लोग मिलते रहते थे हमेशा, जिसके मेरे पास में थोड़े फोटोग्राफ्स भी है।
अच्छा। हाँ। हम्म हम्म
बट और वो हमेशा प्रॉमिस करते थे और इसको बोलते थे हाँ बिटिया मैं तुम्हारे लिए ये करूँ। उन्होंने अपने मोबाइल में भी इसका नाम देवी करके सेव, सेव किया था, तो बोले मैं तुम्हारे लिए हमेशा हूँ एंड ऑल। तो मेरे को एक वो था कि हाँ ये कुछ करेंगे करेंगे करेंगे, बट तो इतना टाइम लग गया। उसके बाद में भी मैंने उनको व्हाट्सअप पे मैसेजेस काफ़ी भेजे थे कि देखो अभी आप कुछ करो उसके लिए, बी देयर. पहले तो मैं इनको सिर्फ यही बोलती थी कि जस्ट मीट हर, कि उसको ऐसा नहीं लगे, इग्नोर फील नहीं हो कि मेरे my father is not meeting me, caring about me. उसके बाद में उन्होंने क्या किया, मैंने बोला I have to go to the court. तो उन्होंने मुझे ये मैसेज किया कि अगर मुझे कोई भी लीगल नोटिस मिलेगा तो मैं सुसाइड कमिट कर लूँगा। ये है मेरे पास में व्हाट्सअप।
हम्म। अच्छा, तो आपने फिर नोटिस भेजे क्या इनको इससे पहले कभी, और किस चीज के वो नोटिस थे?
हाँ जी, हाँ जी, पहले तो काफ़ी साल पहले मैंने एक तो व्हाट्सएप पे भेजा था, जो चैट हुई है जो मेरे पास में है। उसके बाद में 2020 में मैंने उनको मेल भी की थी, तो मेल में भी लिखा था कि please do something, be with her, meet her, नहीं तो मेरे पास में लास्ट ऑल्टरनेटिव ये होगा कि मैं लीगल लीगली जाऊंगी। तो भी वो मेल की कोई जवाब नहीं आई। अब ये एक और नोटिस मैंने भेजा था इनको, उसको भी ऑलमोस्ट एक साल हो गया है, और एक साल के अभी एक साल पहले उनको नोटिस भेजा था मैंने। तो ऐसा नहीं कि ये एकदम से you know कुछ किया है, ये सालों से मैं कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ कर रही हूँ, उनसे ट्राई कर रही हूँ कि कहीं ना कहीं उसको अपनाएं।
ओके।
तो उसका भी जवाब में मैंने काफ़ी सारे हमारे फ्रेंड्स हैं जो you know colleagues हैं जो मीडिएटर है, तो मैंने बोला I want to do out of court something you know, क्योंकि ना मुझे कोर्ट ना मीडिया, मुझे कहीं नहीं जाना है। बट उन्होंने एक कदम आगे नहीं बढ़ाया।
आपकी मुलाकात कब से नहीं हुई है आपकी उनसे और ये बातचीत, क्योंकि वो तो सिरे से खारिज कर रहे हैं हर चीज को।
<laughs> तो अभी होटल, अभी तो कोर्ट में जाएंगे तो होटल के रिकॉर्ड्स आ ही जाएंगे।
हाँ।
तो लास्ट मुझे दिल्ली में मिले थे होटल में वो ट्वेंटी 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 वन में ताज के स्वीट रूम में मिले थे हम लोग।
ओके।
तो बोल दो जिसको भी ये कोर्ट है।
ओके। अच्छा, आपके पास है क्या कुछ ऐसा एविडेंस, फोटोग्राफ्स ऐसे जो आप दिखा सकें जिससे हम समझ सकें कि हाँ कि आपका कुछ रिलेशन उनसे रहा है? हम अपने कैमरामैन से कहेंगे थोड़ा सा, संदीप से, कि वो कोशिश करें दिखाने के थोड़ा सा। बेसिकली
हाँ और दूसरा मैं एक एक बात आपके चैनल पे आज क्लियर करना चाहती हूँ कि जो टैगलाइन दी दी जा रही है Ravi Kishan's wife, Ravi Kishan's wife, जो मैंने इंटरव्यू में भी काफ़ी बार बोला है कि उन्होंने मुझे कुछ दोस्तों के सामने सिंदूर लगाया है, मंगलसूत्र पहनाया है और एज अ वाइफ इंट्रोड्यूस किया है सबसे, बट लीगली हमारी शादी नहीं हुई है, that is by law.
हाँ।
But बाकी हाँ, हमारी बिटिया है, उन्होंने सिंदूर लगाया, मैं उनके साथ में कभी भी बाहर जाती थी।
तो ये जो सिंदूर वगैरह लगाया है वो सबके सामने लगाया कि कहीं पे अलग से ऐसे?
नहीं, उन्होंने अकेले में नहीं लगाया, हमारे पांच छह फ्रेंड्स थे और तब लगाया था, सिंदूर लगाया था।
हाँ।
वो सिंदूर मैंने ऐसे इमोशनल उसमें वो ऐसे करके रखा है, but I don't know hand hand वो
उसके फोटोग्राफ्स हैं आपके पास
सिंदूर के उसके उस समय के तो हाँ, मैं सिंदूर लगा के हूँ ना उनके साथ में शिनोवा।
उस समय के? आप दिखाइए कुछ फोटोग्राफ्स ऐसा जिससे कि कुछ आ, लग सके। देखिए क्लोज करिएगा जरा। ये फोटोग्राफ्स कब का है और किस किस समय का है?
ये तो शिनोवा इसमें टू मंथ्स की है।
अच्छा,
हाँ, और ये मैंने सिंदूर भी लगाया हुआ है इस फोटोग्राफ में। और ऊटी से ही हमारी फ्रेंड भी चली थी साथ में, तो ऊटी से ही उन्होंने मंगलसूत्र खरीदा था और ऊटी में मंगलसूत्र पहनाया था मुझे।
ओके,
ये मिथुन दा की होटल का है।
अच्छा, ये वहाँ का है, ऊटी का।
और हम लोग थर्टी फर्स्ट मनाने गए थे और तभी मिथुन दा से भी उन्होंने एज वाइफ इंट्रोड्यूस कराया था मुझे, और मिथुन दा ने भी मुझे भाभी बोला था और ओमपुरी जी भी थे वहां पे।
वहाँ आप लोग किस लिए गए थे? अच्छा, उन्होंने ओके, यानी कि ये 90 कब का है फोटो?
हाँ जी, हाँ जी,
98 का।
नाइनटीन नाइन्टी एट का ये।
और ये वाला फोटोग्राफ वहीं का है, ऊटी का ही?
हाँ जी, ये शिनोवा सो रही है और हम ऐसे ही बैठे हुए हैं।
ओके, ये भी फोटो ऊटी का ही है, उस समय जब आप लोग थर्टी फर्स्ट को गए थे।
हाँ जी, हाँ जी,
ओके, और ये किस समय का फोटो है?
ये तभी का ही है जब हम लोग पैम्पर वैम्पर चेंज कर रहे थे शिनोवा का। तो
ओके, उस दौरान है।
ये शिनोवा का फोटो है वेस्टिन का, वेस्टिन होटल का।
ओके, तो वहां पर क्या मिलने आए थे? कब का है, किस समय का है? तो काफी मुझे लगता है बड़ी है उस समय का है।
नहीं, बड़ी नहीं,
ट्वेंटी नाइनटीन का है ना?
हाँ?
फर्स्ट वाला बेटा, ये वाला,
कौन सा है ये? अच्छा, ये तो बहुत पुराना, ये वेस्टर्न का है, ये तो काफी टाइम हो गया है।
इसको काफी टाइम
तो तो यहाँ पर क्या क्या करने आए थे, बात करने आए थे, किस तरह?
ट्वेंटी नाइनटीन
मिलने हमसे मिलते हमसे मिलते हमें हमें हमसे हमेशा मिलते थे वो ऑलवेज। और वेस्टिन में मिलते थे।
अच्छा
आपको दूसरे फोटोग्राफ में आपको सेंड कर सकती हूँ जो वेस्टिन में रूम में है, पर वो रिसेंट है।
अच्छा अच्छा, ये फोटोग्राफ से ये कहाँ का है?
ये उधर का ये है ऊटी का।
ऊटी का ही है।
हाँ जी।
ओके, इसमें क्लियरली देखा जा सकता है कि जो है इसमें साथ में है आपके ये, लेकिन वो तो साफ तरीके से डिनाई कर रहे हैं, कह रहे हैं कि मैं नहीं जानता हूँ और नहीं किसी तरीके से।
अब ये, ये क्या है? हाँ, तो वो तो कोर्ट में जाएगा तो फिर वो नेचुरली होटल्स की सीसीटीवी में होगा, ये होगा, वो होगा, बट ये तो जीता जाता सबूत ही है ना।
हम्म,
व्हाट इज दिस? उनकी चैट्स भी वो क्या है, उनके वॉइस नोट है वो क्या है, और किसी की आवाज़ है?
हम्म, रिकॉर्डिंग्स भी हैं उनकी। अच्छा, ये फोटो का है?
ये भी है, ये तो और मेरी फ्रेंड के और कहीं का है। तो
ओके, तो ये सारे फोटोग्राफ्स आप उनको पता है, आपने जब उनसे कभी बात की रिसेंटली और ये बात जो अपने बेटी की कही कि उनको एक्सेप्ट करिए या इस, उसके बारे में, तो तब उस दौरान उन्होंने क्या कहा?
तब उस दौरान उन्होंने हाँ ही बोला, बोले कि रुक जाओ मैं थोड़ा बिजी हूँ, यानी वो टालते ही रहते हैं, वो हमेशा टालते ही रह-, मिला अब तक कब तक टालोगे, क्योंकि वो 25 ईयर की है, तो अब तो एक्सेप्ट करो उसको। तो उसको टाइम ही नहीं दे रहे थे, यानी टाइम भी नहीं देते कि एज अ फादर एटलीस्ट आप अपना और कुछ नहीं दे सकते हो तो एक टाइम तो दो।
ये मतलब मैं हम मान के चलेंगे जब 29 साल आपने लगा दिए और आज आप पूरी तरीके से फाइनली आ गई कि कोर्ट केस भी करेंगी और आ, सामने भी लाएंगी, तो इतना समय क्या आखिर ये पीकेस्ट पॉइंट क्यों आया? आप अब क्यों ये सोच नहीं करने के लिए जब आपने आज तक ये नहीं किया?
नहीं, अब ये इसलिए सोच रही हूँ क्योंकि मैंने आज तक काफ़ी कुछ किया है। मैंने उनको बहुत सारे बार पर्सनली मिली हूँ, इसके बारे में बात की है और फ़ोन पे बात की है, उनको व्हाट्सअप किया है, जो उन्होंने जो मैसेज किया मुझे वो है कि लीगल नोटिस के बारे में, और काफ़ी बार व्हाट्सअप पे उन्होंने ये लिखा कि मैं डिप्रेशन में हूँ, मैं डिप्रेशन में हूँ, मैं दवाइयाँ खा रहा हूँ। तो फिर मैंने उन्हें बोला चलो ठीक है, टेक केयर, हम लोग जब मिलेंगे तब बात कर लेंगे। तो ऐसे उन्होंने टालते टालते कभी कमिट सुसाइड, कभी डिप्रेशन, ऐसे आगे बढ़ाते गए। उसके बाद में उन्होंने मेल, मैंने उनको मेल भी किया, फिर एक साल पहले नोटिस, लीगल नोटिस भेजा है मैंने एक साल पहले। तो ऐसा नहीं हुआ कि एकदम से हुआ, ये, ये काफ़ी सारी चीज़ें की है मैंने over the period of time.
आ, आ, कुछ सवाल ये हैं कि आपका कुछ वीडियोज़ है सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे हैं जिसमें आप लोग आप पार्ट डांस करते हैं, पार्टी करते हैं, और ये एलिगेशन लग रहा है कि आ, आपका कैरेक्टर असैसिनेट हो रहा है कि भाई आप देखिए इस तरीके से रहती हैं और इस तरीके से आपकी चीज़ें, और आज आप आरोप लगा रही हैं कि मेरे मतलब वो मेरी बेटी, ये बेटी है, तो आप एक तरफ तो एंजॉय कर रही हैं और दूसरी तरफ इस तरीके कर रही हैं, तो ये दोनों का
Dance करी हूँ। एक मिनट, ये दोनों का तो ये मेरे को समझ में ही नहीं आया, क्योंकि वो मेरी फ्रेंड थी बीना, जो बेचारी हेयर स्टाइलिस्ट है छोटी मोटी, ठीक है, उसका बर्थडे था और उसमें सारी लड़कियां ही हैं, उसमें ना दारू भी दिखेगी आपको और ना उसमें कोई लड़के भी दिखेंगे। हम लोग लड़कियां मस्ती कर रही है, डांस करी, उसमें सो सो what, उसमें कोई गलत बात है कि आप पार्टी करते हो तो गलत बात है? बिल्कुल नहीं है। तो उसको मुद्दा ही ब-, उसको यानी उनके पास कुछ है नहीं।
कैरेक्टर को असैसिनेट किया गया कि भाई आप इस तरीके से रहते हैं और ये अचानक से आके आप आरोप लगा रहे हैं, आप फेक हैं, आपके कोई बेस नहीं है आपके।
नहीं, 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 नहीं। मैं, मुझे इस बात का समझ में नहीं आता है। पार्टी कोई करता नहीं है, सब करते हैं, वो तो छुप छुप के बहुत करते ही हैं, पर मैं तो पार्टी कर रही हूँ लड़कियों के साथ में, डांस कर रही हूँ, तो उसमें कोई गलत बात है? और अगर मैंने एक, मैंने छोट, मैंने एक और फोटोग्राफ देखा जिसमें छोटे शॉर्ट्स पहने, तो क्या हुआ? सिमसूट, अगर मैं अगर स्विमिंग करने जाऊँ तो स्विम सूट भी पहनूंगी, उसमें यानी क्या, मैं क्या उसमें मेरे कैरेक्टर असैसिनेशन क्यों हो रहा है मेरे को समझ में नहीं आ रहा है। एंड ये बहुत गलत बात है। तो मैं उनके ऊपर मानहानि का भी दावा लगा सकती हूँ, जो भी कर रहे हैं 100% लगा सकती हूँ। How dare दे, कैसे कर सकते हैं? मैं पार्टी कर रही हूँ इसलिए गलत बोल रहे हैं, या मैं शॉर्ट्स पहन रही हूँ इसलिए गलत बोल रहे हैं कि मेरा कैरेक्टर नहीं है अगर मैं पार्टी कर रही हूँ और शॉर्ट्स पहन रही हूँ तो।
गलत है ना?
एक चीज़ और भी सवाल है कि जो फाइनेंशियली है आपका, क्यों आप चूंकि पहले जर्नलिस्ट थे लेकिन अभी किस तरीके से आपका होता है और क्या आप फाइनेंशियली पूरी तरीके से निर्भर होंगी कि ravi kishan आए और फाइनेंशियली मदद करें? आखिर क्या आपकी रिक्वायरमेंट है? चूंकि माना जा रहा है कि हो सकता है कि आप किसी चाह की वजह से आए हैं, किसी फाइनेंस की वजह से आए हैं।
देखो, पहले तो मैं जब मिले थे वो, तब मैं जर्नलिस्ट थी, फोटोग्राफर भी थी और पीआर भी थी, तो मैंने काफ़ी सारी मूवीज़ वगैरह पीआर की, तो मैं बहुत अच्छा काम कर रही थी। और रवि कुछ नहीं थे, स्ट्रगलर थे, और मैंने उनको बहुत मतलब बहुत हेल्प की है, फाइनेंशियल हेल्प की है, उनको घर दिया है रहने के लिए, हर तरह से रही हूँ मैं उनके साथ में, उनकी ड्राइवर बनी हूँ, रोज़ की रोज़ मैं गई हूँ मीटिंग में उनके साथ में, और गाड़ी में बैठ के वो मीटिंग खत्म करते फिर मैं उनको घर छोड़ के आती बांद्रा, तो ये सब किया मैंने। और अब की बात अगर कर रहे हैं तो मेरी एजेंसी, यानी मैं जो सूरत के क्लाइंट्स हैं मेरे सारे कैटलॉग्स वाले, तो जैसे साड़ी, सलवार कमीज, लहंगा, उसकी मैं ऑल ओवर इंडिया शूट करती हूँ, तो पूरा की पूरी एजेंसी है, मैं सिंगल हैंडेडली चलाती हूँ। तो हेयर, मेकअप या तो सेलिब्रिटीज भी है, सेलिब्रिटी, मॉडल, लोकेशन सब कुछ मैं हैंडल करती हूँ। तो financially I am doing, I have done pretty well. हाँ, एक आध टाइम ऐसा आया है जो सबका ही आता है कि ऊपर नीचे हुआ है, बट वैसे मैं काफ़ी अच्छा करी हूँ और भगवान की दया से मेरी बिटिया भी काफ़ी अच्छा कर रही है।
ओके।
हाँ जी।
कभी फाइनेंशियली हेल्प की बात हुई हो या आपने ravi kishan से इस बारे में बात की हो कि हमें मदद चाहिए या हमें इस तरीके से, उस दौरान क्या रिस्पांस रहा या क्या वजह रही थी करने की?
हाँ, एक बार जब, अ, ये टेंथ में थी तब मैंने एक बार फर्स्ट, मैंने तो एक ही बार उनसे फाइनेंशियल हेल्प मांगी, only once in my life. जो वो फर्स्ट जब टेंथ में थी तो उसके, अ, जो बोर्ड की फीस आती ना वो बहुत थी, अ, टीचर्स की, वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड ऐसा कुछ था। तब उन्होंने ज़रूर मेरी हेल्प की, उसके लिए उनका बहुत बहुत धन्यवाद। जो उन्होंने टेन थाउजेंड मुझे दिए उसके लिए I am very thank you.
Ten thousand rupees दिए मात्र?
हाँ जी, हाँ जी।
ओके, इसके अलावा कोई नहीं?
उसके अलावा उन्होंने एक रुपया आज तक कभी लाइफ में नहीं दिया मुझे, नेवर एवर, और ना मैंने मांगे। शिनोवा ने मांगे उनसे एक दो बार, मैंने कभी नहीं मांगे उनसे पैसे, क्योंकि हम लोग ऑलरेडी, मैं अच्छा कर रही थी और अच्छ-, अभी भी भगवान की दया से अच्छा ही कर रही हूँ।
ओके, बस आपकी बेटी से भी बात करते हैं सिनेमा से। ये बताइए कि आपको कब पता लगा इस बारे में कि वो आपके फादर हैं और कब मदर ने इस बात में जिक्र किया? और पहले आप ये बताइए कि आप अभी करती क्या हैं, क्या स्टडी आपने की है और अभी आप क्या कर रही हैं, पहले तो ये बताइए।
आ, तो मैंने, मैं ग्रेजुएटेड हूँ बीए आर्ट्स से, आ, और आ, मैं एक्टिंग इंडस्ट्री में ही हूँ, जबकि मैंने, हाँ तो यही है। और मैं जब पंद्रह साल की थी तब मुझे पता चला था कि वो, आ, हाँ, मैंने एक वेब सीरीज़ की है जो कुणाल कोहली ने डायरेक्ट की है, दैट वो लायंस गेट प्ले पे है, और जिसमें लारा दत्ता एंड प्रतीक बब्बर है, जिसमें लारा दत्ता मेरी मॉम प्ले कर रही है।
आपने कोई मूवीज वगैरह भी की हैं कहीं कहीं?
फिर मैंने एक साउथ फिल्म की है जो अभी भी एडिटिंग में ही है, वो रिलीज़ होगी, और मैंने एड्स किए हैं थोड़े बहुत।
ओके, फिर आपको कब पता लगा कि ravi kishan आपके फादर हैं?
जब मैं पंद्रह साल की थी तब मुझे पता चला कि वो मेरे फादर है। मेरी मॉम ने मुझे बोला क्योंकि उनके फ्रेंड्स के थ्रू मुझे सुनने में आता था कि वो आ, मेरी मॉम के फ्रेंड्स के थ्रू ऐसे ओवर here करती थी मैं कि शायद ऐसा है। और उन्होंने भी एक बार फ़ोन पे बात की थी तब मुझे ऐसा सुनने में आया कि आ, शायद वो मेरे फादर हो सकते हैं। तब मैंने पूछा तो उन्होंने बोला कि हाँ वही है। तो मैंने उनको बोला कि ओ my God मुझे पता चला है कि you are my father और मुझे आपसे मिलना है और uh, मुझे आपको जानना है प्लीज़ मीट मी। तो वो मुझसे मिलते थे बट ऊपर ऊपर से वो पर्सनली मिलके बोलते थे तुम हमारी बेटिया हो, मैं तुम्हारे लिए हमेशा रहूँगा, don't worry at all and ये वो। um, और मेरे लिए वो when I was fifteen मेरे लिए वो ऐसा हो गया था कि ओ I have a father और you know मुझे उनको जानना है और मैं इतनी एक्साइटेड हो गई थी क्योंकि I really like his work also. तो मैं उनको हमेशा कहती थी मैंने आपका ये मूवी देखा, मैंने आपका ये, और वो मुझे मेरे बर्थडे पे ही फ़ोन करते थे सिर्फ मोस्टली। और दो तीन बर्थडे उन्होंने फ़ोन भी नहीं किया तो मुझे लगा कि पता नहीं, मैंने बहुत बार ऐसा क्वेश्चन किया कि उनको फ़र्क नहीं पड़ता कि मैं हूँ नहीं हूँ, शायद वो इतने बिजी है, शायद उनका लाइफ इतना बिजी है, बट वो इतने बिजी है कि उन्होंने मुझे एक साल तक मैसेज नहीं किया। वो इतने बिजी है कि उन्होंने मुझे एक बार भी कॉल नहीं किया और मम्मी उनको याद दिला रही है कि उसका बर्थडे है, फ़ोन करो। तो मुझे ऐसा लगता था कि फिर वो ऐसा क्यों कहते हैं कि मैं तुम्हारे लिए हूँ और वो कभी है ही नहीं और वो कभी मुझसे मिलना नहीं चाहते, क्योंकि मैंने तो कुछ ऐसा गलत बोला नहीं आपको या कुछ किया नहीं और आपने भी ऐसा कभी हमेशा ऐसा ही दिखाया कि आप मेरे लिए हो, पर आप एक्चुअल में कभी थे ही नहीं। मैं जब मेले में भी जब मिली हूँ तो वो इग्नोर कर दिया उन्होंने मुझे। जब मैं होली पे भी उनकी फैमिली के साथ में उनको मिली तब भी उन्होंने पूरा अनदेखा कर दिया। और जब उनकी पूरी फैमिली को पता था मेरे बारे में तो वो भी ऐसे क्यों बिहेव करते थे मेरे साथ में, मुझे ये नहीं पता था। और एट दी एंड मुझे तो ऐसा लगता है कि आपकी वजह से ही हूँ ना इस दुनिया में मैं, आप ही की वजह से हूँ ना मैं, नहीं तो मैं आती नहीं ना। तो आपने मुझे बताया कि मैं हमेशा हूँ तुम्हारे लिए, हूँ तुम्हारे लिए, तो आपने झूठ बोले ना मुझसे इतने।
लेकिन वो तो प्रश्न चिन्ह लगा रहे हैं ना आप पर भी कि आप ऐसा नहीं है जो भी, क्योंकि सारी चीजों को ने
देखो अगर ऐसा नहीं है तो मैं तो कह रही हूँ कि मेरी मॉम ने बोला कि कोर्ट जाना चाहिए। मैं कभी अपना, जब मैं इंडस्ट्री में भी आई थी, मैंने अपना नाम उनसे कभी भी नहीं जोड़ा है, कहीं भी मैंने एक बार भी नहीं बोला है कि मैं उनकी बेटी हूँ। अभी तक किसी को भी नहीं पता था कि मैं उनकी बेटी हूँ। मैंने उनका नाम लेके घुसी भी नहीं हूँ और ना ही मैंने कनेक्ट किया है अपना उनसे नाम आज तक। और उसके बाद में वो अगर एक्सेप्ट अब भी नहीं कर रहे तो मम्मी ने बोला तुम्हें अभी हमें कोर्ट जाना ही पड़ेगा, क्योंकि कितनी बार नोटिस भेजा है, कितनी बार मैंने सामने से उनको बोला है कि आप मिलो, नहीं मिलना मिलना नहीं है, ये सब भी उन्होंने कहा है मुझसे। तो
कभी आपकी इंडस्ट्री में मदद की उन्होंने, चूंकि आप जब मिलती रही लगातार पंद्रह साल से जानती हैं, पच्चीस साल हो गए, दस साल तो मिलती ही रही, कभी इंडस्ट्री में मदद की या कभी कहा कि ये मेरी बेटी हो, मैं तुम्हें मदद करूंगा या मैं तुम्हें आगे बढ़ाऊंगा?
तो उन्होंने ही मुझे पुश किया था कि आप जाओ, तुम जाओ इस इंडस्ट्री में, तुम तो स्टार हो, तुम इतनी आ, तुम इसी के लिए हो, ये सब। और मैं क्या फिफ्टीन ईयर्स सिक्सटीन ईयर्स की थी और मुझे लगा अच्छा वो मुझे पुश कर रहे हैं जो भी, बट मैंने उनसे जेन्युइनली मैं ऐसा कभी हेल्प नहीं मांगी थी, सिर्फ एक बार मुझे हेल्प चाहिए थी कि मुझे इनसे आप मिलाओ क्योंकि मुझे उनका काम बहुत अच्छा लगता है तब। बट उन्होंने सामने से मुझे कितनी बार बोला कि मैं तुम्हारा कराऊंगा एंड ऑल ऑफ दैट, मैंने कभी नहीं मांगा है। और मैंने ना ही जब मैंने इंडस्ट्री में शुरू किया उनकी कोई हेल्प ली, ना ही मैंने किसी को बोला कि मैं उनकी बेटी हूँ। मैंने खुद ने ही ऑडिशंस किए, मैंने खुद ने ही लोगों को रीच आउट किया है, just as Shinova, nothing related to his name और एनीथिंग एवर। मुझे कुछ हेल्प नहीं की है उन्होंने आज तक।
लेकिन लेकिन अब अब आ, अब आपकी ज़रूरत पड़ी, आपने कहा कि अब वो मुझे एक्सेप्ट करें, तो आखिर अब क्यों वजह पड़ी है कि ऐसे?
एक्सेप्ट करें एज इन कि आप चार साल तक तो गायब ही हो गए, चार साल पहले तक तो बात कर रहे थे ना, फिर लॉकडाउन हुआ, फिर मुझे लगा इनको मेरा फर्क ही नहीं पड़ रहा है कि मैं हूँ नहीं हूँ, जिंदा हूँ नहीं हूँ। फिर मम्मी ने बोला हमें कोर्ट जाना चाहिए बिकॉज लीगली मेरी राइट है to know that who is my father and make a DNA test. तो मुझे अब जाके जरूरत इसलिए लगी, मुझे टू बी ऑनेस्ट नहीं करना था कभी ये चीज़, मैंने मुझे अपना नाम ही नहीं जोड़ना था उनसे, क्योंकि मुझे इतनी टू बी वेरी ऑनेस्ट इतना हर्ट फील करती थी मैं और इतना एक तरीके से नफरत ही करने लग गई थी, क्योंकि मुझे उन्होंने बहुत सी चीज़ें हुई है जो मैं बोल भी नहीं पाऊंगी, बट बहुत बार इस तरीके की चीज़ें हुई है कि मुझे लगा मुझे इस इंसान से नहीं बात करनी, तो मैंने ब्लॉक कर दिया था उनको। बट अब जाके मैं कोर्ट में ही जा रही हूँ और डीएनए के लिए कर रही हूँ क्योंकि मम्मी कह रही है और मुझे भी सही लग रहा है कि अब करना चाहिए। अ, तो ये
सवाल ये भी है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि आप इंडस्ट्री में आगे बढ़ने के लिए ravi kishan का सहारा ले रही हो और ऐसा हो।
तो इंडस्ट्री में आगे बढ़ने के लिए की बात करें तो मैंने 19 की थी तब शुरू किया, मैं एक एजेंसी में गई, फिर मैंने बहुत सारे ऑडिशंस दिए, वेब सीरीज मुझे ऑडिशन दे के मिली है, that is in the records, you can ask anybody. Movie मुझे वो मूवी मुझे मिली है वो वेब सीरीज देख के, तो अभी तक तो मैंने खुद से ही किया है। आगे जाके मुझे उनकी भाई कोई मदद नहीं चाहिए आपकी, मुझे मुझे आपका नाम भी नहीं जोड़ना है अपने आप से आगे जाके कि आपके वजह से मुझे काम मिल रहा है। अभी तक मुझे जो भी काम मिला है वो खुद से ही काम मिला है। Thank God, I am grateful कि मुझे कुणाल कोहली और जिन्होंने भी एक चांस दिया है कि मैं खुद से आगे बढ़ूं बिना उनका नाम लिए, और अभी भी मुझे उनके कोई हेल्प नहीं चाहिए, मुझे कहीं भी इंट्रोड्यूस मत करवाओ, मुझे कुछ कुछ बिल्कुल भी नहीं चाहिए, क्योंकि आपने वैसे भी नहीं करवाया, भले ही आपने सामने से बोला था कि आप करवाओगे, आपने कभी नहीं करवाया। उसके बाद मैंने चार साल तक एक बार भी नहीं पूछा कि आप करवाओ, मैंने किसी को भी नहीं बोला कि वो मेरे पापा है। जब भी मैं एक भी बार अप्रोच करने गई हूँ कि मुझे काम दिया जाए तो कोई मुझे उनकी हेल्प की जरूरत नहीं है। और बॉलीवुड में घुसने की बात है तो मैं ऑलरेडी कर चुकी हूँ जितना भी किया है मैंने बिना उनके नाम के।
अभी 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 आप क्या चाहती हैं, क्या होना चाहिए आपके हिसाब से?
मेरे हिसाब से तो आप ये बता दीजिए कि मैंने आपके साथ ऐसा क्या किया जो आपने इतना इग्नोर किया मुझे, और फिर ऐसा क्या किया जो आपने मुझसे इतने झूठ बोले। झूठ बोलने का क्या मतलब था कि आप आ, मुझे बार बार बोलते रहते थे मैं तुम्हारे लिए हूँ, मैं तुम्हारे, मुझे पता था कि जब वो मेरा फोन नहीं उठाते थे या जब मुझे इग्नोर करते थे या जब मैं उनके फोन का वेट करती थी तो मुझे ही पता है कि मुझे कैसा फील होता था कि I have a father who is not at all caring only for me, who is not there only for me, and he saying कि वो मेरे लिए है और वो है ही नहीं, तो आप एक्सेप्ट नहीं कर रहे हो तो बता दो क्यों नहीं एक्सेप्ट किया। और अ, इतने इतने टाइम तक मुझे इतना मैनिपुलेट क्यों किया।
मतलब फाइनली फाइनली आप चाहते हैं कि आपको एक्सेप्ट करें।
फाइनली मैं चाहती हूँ कि आप एक्सेप्ट करो और या तो सच बता दो कि क्या है भाई, क्योंकि लोगों को तो यही लग रहा है कि झूठ है, फेम है, एक्सटॉर्शन है, बहुत कुछ है।
अच्छा, आप एक, एक, एक सवाल आपसे भी है कि आप अब यहाँ लखनऊ आई हैं और यहाँ से आपने एक तरीके से फाइल किया है कोर्ट, आप मुंबई में भी कर सकती थी, आप गोरखपुर में भी कर सकती थी, आपने यहाँ पर आने का क्या मकसद रहा? क्योंकि आप आके सीधे जब केस कर रही हैं तो क्या यहाँ पर आने का क्यों वो आपने प्लान किया लखनऊ, क्योंकि आपके लिए तो अननोन जगह थी ये।
हाँ जी, तो इस बात का ये है कि यहाँ पे मैं पाँच छः महीने से हूँ और काम कर रही हूँ। काम कर रही हूँ मतलब शिनोवा का ही कुछ काम कर रही हूँ, गारमेंट्स वगैरह का। तो मैं यहाँ पर ज़्यादा रहती हूँ, आती जाती रहती हूँ। एक तो बात ये है। दूसरा जो मेरे लॉयर है वो यहीं के हैं, क्योंकि देखो अभी मेरी माली हालत ऐसी नहीं है कि मैं बड़े बड़े लॉयर्स आया करूँ, उनकी फ़ीस इतनी दे सकूँ, तो उनका एक हमारी एक अंडरस्टैंडिंग है, तो उसकी वजह से। और अभी तक तीसरी बात, अभी तक केस मैंने फाइल नहीं किया है, वो करना है, बट that is यानी करूँगी ज़रूर, हंड्रेड परसेंट करूँगी, बट अभी तक मैंने केस ना लखनऊ से, ना बॉम्बे से, ना इंडिया में कहीं से भी अभी तक मैंने केस फाइल नहीं किया है। दूसरा एक छोटा,
आप किस चीज़ का वेट कर रही हैं लेकिन अभी
अभी वो अभी तो छुट्टियाँ ही थी ना।
करने वाले थे कल और आज कोर्ट बंद है, आज ही करने वाले थे, बंद है कोर्ट।
हाँ जी, हाँ हाँ जी, हाँ जी, करने वाले थे, कल ही करने वाले थे, पर कल यहाँ पर आ, पता नहीं कैसे कोर्ट बंद हो गई और आज तो खैर छुट्टी ही थी।
करने वाले,
एक और बात मैं ऐड करना चाहती हूँ, जो शिनवा से आपने क्वेश्चन पूछा कि आप उनसे आ, अभी आ, काम वाम, आपको काम चाहिए, शोहरत चाहिए, इसलिए जुड़ना चाहती हो, तो कोई अपने बाप से एक्सपेक्ट नहीं कर सकता है तो किससे एक्सपेक्ट करेगा? अगर उसको, उसको अगर उनके तरफ से काम भी चाहिए या पैसे भी चाहिए या कुछ भी चाहिए, तो एक बच्चा अपने बाप से ही बोलेगा ना, और उसको पूरा हक है उसका। वो कह रही कि नहीं, बट है कि नहीं है, क्यों रीवा को लॉन्च करने के लिए उन्होंने नितिन मनमोहन को एक करोड़ रुपए दिए थे, सबको पता है। तो और उसके लिए इतना बड़ा प्रीमियर क्या था। आप एक बच्चे के लिए सब कुछ करते हो, एक बच्चे को आपने ऐसे अबंडन कर दिया, वो मैं अपने बच्चे के साथ मैं नहीं होने दूंगी। और कोई अगर, और कोई अगर लेडी है उनके कुछ हो तो वो अलग बात है।
यानी कि अब फाइनली आप चाहती हैं कि वो इस बात को एक्सेप्ट करें और एज ए फादर जो है आपकी बेटी को वो एक्सेप्ट करें।
हाँ जी, हाँ जी, हंड्रेड परसेंट, क्योंकि उसका, उसका फुल राइट है ना कि जानने के लिए कि मेरा फादर कौन है, तो उसके लिए तो ये है। और एक और, एक, एक सेकंड के लिए मैं और कुछ बोलना चाहती हूँ, जो सोशल मीडिया पे फोटोग्राफ्स आ रहे हैं दूसरे, और मेरे हस्बैंड के बारे में, ठीक है? तो ये बात मैं आज साफ साफ कह दूं कि हम लोग अभी 18 साल से वो बद्रीनाथ के पास में उर्गम वैली है, उर्गम वैली, तो जिसको भी जाना है आप जाओ उधर, पता करो कि 18 साल से वो वहीं रह रहे हैं। हाँ जरूर कभी सभी वो कुछ उनके डैडी की डेथ हो गई थी या कुछ ऐसा ओकेजन होता है उनका पासपोर्ट बनाने के लिए तो वो आए हैं कभी घर पे। जो आपने चार फोटो डाली है ना मीडिया में उनकी, ठीक है, जो सबको पूरी दुनिया को पता है, आप जिसने भी डाली है और जो भी है पता कर लो कि 18 साल से मैं सेपरेटेड हूं। और रवि के तो 4000 फोटो दे दूं मैं प्रीति के साथ में, तो how does it make a difference? इसमें क्या प्रूव करना चाह रहे हैं लोग?
अब जो आपके पास फोटोज हैं, रिकॉर्डिंग्स हैं, बहुत सारी चीज़ें आपने बताया है, उसके बिहाफ पे ही है।
हाँ जी,
आपके पास कुछ ऐसी रिकॉर्डिंग है जनरली जो हम आ, सुन सकते हैं या देख सकते हैं, जनरल रिकॉर्डिंग कोई ऐसी जिसे हम वेरीफाई कर सकते हैं कि हाँ वो ravi kishan ही बात कर रहे हैं,
मैं आपको एक आध रिकॉर्डिंग सुना सकती हूँ, बट काफी सारी है जो मैं बिल्कुल यानी मैं सुनाना ही नहीं चाहूंगी।
ऐसी कोई जनरली? हाँ, आप मुझे।
है कुछ एक आध रिकॉर्डिंग जो मैं आ, अगर मुझे उस हद तक अगर लेके गए और अगर मेरा कैरेक्टर कैरेक्टर असैसिनेशन किसी भी तरह से हुआ, गलत बात हुई, तो वो रिकॉर्डिंग थाउजेंड परसेंट में लेके आऊंगी, which is which is going to end.
अच्छा, कहीं ना कहीं पॉलिटिक्स की भी बात आ रही है कि ऐसा तो नहीं कोई कोई अलग पार्टी हो या समाजवादी पार्टी है, कोई भी ऐसी पार्टी हो आपके पीछे है, क्योंकि वो इलेक्शन लड़ रहे हैं इस समय और bjp से कैंडिडेट भी हैं, तो ऐसे में ऐसा नहीं कि उनको हराने के लिए इस तरीके की बात हो, अचानक से आप आ गई और पूरी तरीके से उनके खिलाफ आपने मोर्चा खोल दिया, इस बारे में भी कहा जा रहा है।
तो इस बात पे मेरा ये है कहना कि कल भी मुझे किसी का फ़ोन आया था और उस व्यक्ति ने मुझे बहुत सालों पहले कहा था कि ये केस कर दो, और मैं किसी एक्स पार्टी का नाम भी लिया था, उनसे मिला दूंगा, तुमको पहले ही दस पर पंद्रह करोड़ मिल जाएंगे, उसके बाद में आराम से केस करना है वो सब। तो मैंने उनको पहले भी वही कहा था, मैं बिल्कुल पैसे वैसे नहीं लेना चाहती हूँ और ना मैं किसी पॉलिटिकल पार्टी के पास में जाना चाहती हूँ। आप मेरा पूरा रिकॉर्ड देख लो, कोई एक एक कोई भी पार्टी का पॉलिटिशियन, उनके ना मेरे पास में फ़ोन कॉल है और ना मैं उनसे कभी भी लाइफ में मिली हूँ। I have nothing to do with politics.
एक बात और आ रही कि ravi kishan ने की तरफ से माना जा रहा है कि उनकी वाइफ बात करेंगे, आपको जवाब देंगे, आपके खिलाफ चार्जेस लगे हैं, आप जेल गई, इस तरीके की बातें आई हैं, बहुत सारी चीजें कही गई और कहीं ना कहीं, तो इस बात में क्या कहना है आपका, क्योंकि कह रही हैं वो जवाब वो देंगी तो वो कैसे क्या?
देखो, सबसे पहली बात तो अच्छा है, अच्छा है कि वो अगर ऐसा आना चाहती है और कुछ बोलना चाहती है। सबसे पहली बात मैं जेल के बारे में बोलूंगी तो आप पूरी हिंदुस्तान नहीं पूरी दुनिया की सब जेल में सब पुलिस रिकॉर्ड में देख लो कि अगर मेरा नाम कहीं पर भी है तो, अगर मैं जेल गई हूं तो, और अगर ये बात वो आके कहती है तो thousand percent I will file a case against her of naturally how dare she says that I have gone in a jail.
हाँ, आई मीन लाइक इतना आप कुछ भी झूठ बोल लोगे, आप गवर्नमेंट में हो, आप पब्लिक में हो, आप सांसद हो, तो आप ऐसा बोलोगे किसी को भी इतना? तो मैं तो इमीडिएटली मानहानि का दावा हंड्रेड नहीं थाउजेंड परसेंट करूंगी उनके और उनके पूरे परिवार के खिलाफ। एक तो ये है। और आप, आपने उनके प्रीति के बारे में और क्या कहा था?
आ, मतलब वो जवाब देंगे आपकी सारी बातों का। तो
हाँ, तो ये है कि वो अभी मेरे पास में तो सब प्रूफ है, ओके, और ये तो जीता जा, जाती हमारी बिटिया है जो है, बट वो किन से किन के जाएगी, बहुत सारी है, अक्षरा है, नगमा है, बहुत सारी है लड़कियां। ravi kishan की जो इमेज है वो पूरी दुनिया जानती है, मुझे बोलने की कोई जरूरत नहीं है। हाँ, what kind of a character ही है, जो उनका चरित्र है वो मैं नहीं कह रही हूँ, वो पूरी दुनिया जानती है। जो इसीलिए आज तक जो भी अगर जा रहा है ये बात तो सबको पता है कि वो ऐसे ही हैं।
अगर इतनी बड़ी बात होती तो ravi kishan कहीं ना कहीं आपसे बात करते और आपको मैनेज करने की कोशिश करते, और जब उन्होंने सिरे से खारिज कर दिया इस बातों को, तो इस बात को लेकर क्या कहेंगे? क्योंकि अगर कुछ नहीं है ग्राउंड, अगर आपके पास इतना बड़ा ग्राउंड है और वो कह रहे हैं कोई ग्राउंड नहीं है।
हाँ जी, हाँ हाँ जी, ये है पावर का नशा और कुछ नहीं। मेरे हिसाब से ये सिर्फ और सिर्फ पावर का नशा है, क्योंकि वो सांसद है और हम तो कुछ ही नहीं है। तो ठीक है, यही बात।
योगी जी से आपने अपील की थी, सुनाया, क्या अपील की थी और क्या
Uh, मैंने यही अपील की थी कि आप uh, वो मुझे और मेरी मॉम को थोड़ा समय दें ताकि मैं उनसे बात कर सकूं, क्योंकि मेरे लॉयर ने मुझे बताया था कि वो बहुत अच्छे हैं और वो uh, लड़कियां जब कुछ अगर uh, उनसे रिक्वेस्ट करती ही रियली अंडरस्टैंड्स और वो सुनते हैं। तो मैं बस उनसे यही जानना, यही अपील करना चाहती हूँ कि प्लीज़ आप हेल्प करें हमारी इस चीज़ में और एटलीस्ट जो हम बोल रहे हैं वो सुने। और मैं उनको बस सारे सबूत दिखाना चाहती हूँ और सब बताना चाहती हूँ। मैं मेरे साथ, क्योंकि कितनी चीज़ें तो मैं बोल ही नहीं सकती हूँ ना इधर, तो उनके साथ अगर मैं पर्सनली मिलूँ या बात करूँ तो मैं उनको सब बता सकती हूँ जो मेरे साथ हुआ है, क्योंकि कितनी चीज़ें मैं थ्रू द लॉयर्स मुझे अलाउड नहीं है बोलना, एंड इन जनरल मैं खुद कभी बोलना नहीं चाहूंगी क्योंकि उनको मैं कभी अफेक्ट नहीं करना चाहती, क्योंकि उन्होंने बहुत मेहनत से किया है जो किया है, तो मैं उनकी तो भी रिस्पेक्ट करती हूँ। बट योगी जी से मैं मिलूंगी तो मैं उनको काफ़ी चीज़ें बताना चाहती हूँ। तो बस मैं यही अपील करती हूँ उनसे कि आप प्लीज़ मुझसे और मेरी मॉम से मिलिए और दैट्स इट.
न्याय चाहती हैं आप पूरा?
हाँ जी,
कोर्ट केस आप तक कब आप करने वाली हैं और उस केस के बिहाफ पर क्या मांग करने वाली हैं? बस
कोर्ट केस मैं जल्द ही करूंगी, क्योंकि अभी लॉयर, वो लॉयर डिसाइड करेंगे, क्योंकि कुछ पेपर वर्क्स वगैरह में वगैरह में लगे हुए हैं। और मेरी डिमांड सिर्फ यही होगी to accept हमारी बिटिया उसको एक्सेप्ट करे शिनोवा को एज अ चाइल्ड, तो मैं कोर्ट में लड़ती रहूंगी और आखिरी दम तक मैं लड़ती रहूंगी।
अगर नहीं करते हैं तब? अच्छा, तो आप आखिरी दम तक लड़ती रहेंगे जब तक आपको न्याय नहीं मिलता।
हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो क्या आप गोरखपुर भी जाएंगे क्या?
गोरखपुर से क्या लेना देना, उस वहां जाके क्या कर लूंगी?
वहाँ के सांसद हैं।
नहीं तो उससे मैं गोरखपुर में क्यों जाऊंगी?
नहीं, आप मिल के कभी कभी आपने प्रयास किया कि मिलने की बात सोची कि कभी मिलना है? वो
बहुत बार उनको बहुत सारे मैसेजेस गए हैं मेरी फ्रेंड के, उससे मैंने वॉइस नोट वगैरह किए हैं, बट उन्होंने उन्होंने कदम नहीं बढ़ाया ना, तो मैं मुझे गोरखपुर या मुझे कहीं नहीं जाना है। मैं जहाँ से भी कोई केस फाइल करूंगी, अगर कुछ होता है तो सुप्रीम कोर्ट जाऊंगी। हाई, मैं पूरी कोशिश बाय लॉ करने वाली हूँ, बाकी नहीं करना मुझे। अगर वो अगर कदम बढ़ाते हैं मुझसे आके मिलने का, बात करने का, तो एक अलग बात है, हंड्रेड परसेंट मिलूँ।
चुनाव में वो खड़े हैं, लोगों से अपील कर रहे हैं कि हमारा, हमको नेता बनाए या हमको एमपी बनाए, और एक तरफ आप पूरी तरीके से उनको ये कर रही हैं, तो कहीं ना कहीं क्या कहेंगी इस, इस, इस पूरे कैरेक्टर को, या कहेंगे इस पूरे सिनेरियो को जनता के सामने जा रहे हैं या जिस तरीके से लड़ रहे हैं?
हाँ जी। तो ये बात है कि वो मुझे पता है, जो मैंने आपको उस दिन और सब प्रेस वाले को बताया कि वो इलेक्शन लड़ेंगे भी और वो इलेक्शन जीतेंगे भी। क्यों? क्यों कि he is very good with his words. वो ज़बान से बहुत अच्छे हैं और वो ज़बान से बहुत मीठे हैं। अब मुझे इतने साल तक उन्होंने वो किया तो
आपको दुख है यानी इस बात का, इतने साल तक उन्होंने इस तरीके से किया?
मेरे को दुख बिल्कुल नहीं है। जो उन्होंने मेरे साथ में आ, कुछ दस पंद्रह साल तक किया, उसकी मेरे को बहुत खुशी है, क्योंकि आ, उन्होंने जेन्युइनली मुझे बहुत प्यार दिया है, बहुत ज़्यादा। यानी पर्सनल चीज़ें हैं, बट उन्होंने बहुत रहे हैं। बट उसके बाद से जब वो सुपरस्टार बने भोजपुरी में और जो उन्होंने मेरे साथ में किया और इग्नोर किया, उसके बाद में हमारी बिटिया को इग्नोर किया, उसका मुझे बहुत दुख है, बहुत बहुत दुख है।
आपको भी इस बात का दुख है कि आज वो इस बात को एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं?
आज क्या, वो तो मुझे ऑल द टाइम ही दुख था कि उन्होंने जब से, जब से मुझे पता चला है तब से इग्नोर ही किया है मुझे, और बस मिले हैं तब बोला है कि I am there with you. तो जब भी फ़ोन पे बात हुई है बहुत अच्छे से बात की है उन्होंने मुझसे, जब मिले हैं तब भी आ, कुछ कुछ टाइम तक अच्छे से बात की है, पर आ, मैं हर्ट ही होती रहती थी तब, क्योंकि मुझे तो क्वेश्चनिंग ही चलती रहती थी कि ये क्यों कर रहे हैं जो भी कर रहे हैं।
<clears throat> अभी आप रहेंगे मतलब लखनऊ में जब तक आप कोर्ट केस फाइल नहीं करते?
आ, हाँ, मोस्टली आज मेरी लॉयर के साथ में मीटिंग है, तो हम सब डिसाइड करेंगे।
और योगी जी की तरफ से कुछ आया रिस्पांस मिलने का भी?
नहीं, नहीं, उनकी तरफ से कुछ नहीं आया, नहीं।
ओके, किसी तरीके का आपको सोशल मीडिया या किसी पे कोई बातचीत किसी से इस तरीके से हुई जब से आपने इस पूरे पॉइंट को उठाया है?
मतलब लोकल नहीं, नहीं, ऐसे कुछ बातचीत नहीं हुई हमारी, नहीं।
हाँ, मतलब किसी भी तरीके से। ठीक।
अपर्णा ठाकुर जो हमारे साथ मौजूद थी इस समय और उनकी बेटी, साफ तौर से दावा है कि वो ravi kishan की वाइफ हैं एक तरीके से, और दूसरा उनकी वो बेटी है ravi kishan की। अब ऐसे में कई सवाल हैं उनके पास और उसी के जवाब लेने के लिए वो लखनऊ में है। साफ तौर से मानना है कि ravi kishan को इस बात को एक्सेप्ट करना ही होगा कि जो सनोवा है वो उनकी बेटी है और ऐसे में उसका अधिकार मिलना चाहिए, और अगर ज़रूरत पड़ती है तो वो डीएनए टेस्ट तक जाएंगी और, और ज़रूरत पड़ेगी तो सुप्रीम कोर्ट तक भी दरवाज़ा खटखटाएंगी। लखनऊ से कैमरा पर्सन संदीप दुबे के साथ आशीष श्रीवास्तव, यूपी तक।